हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका paper hacker channel में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आपको इंग्लिश लिटरेचर पढ़ाता हूं, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए BA second semester English literature का जो फर्स्ट पेपर है उसका लास्ट चैप्टर लेकर आया हूँ स्टैंजा वाइज। उसके बाद हम लॉन्ग क्वेश्चंस और शॉर्ट क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसका पहला स्टैंजा मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ। चैप्टर का नाम है Ode to a Nightingale, writer है इसके जॉन कीट्स, ठीक है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। चैप्टर है हमारा Ode to a Nightingale, ठीक है। माई हार्ट एचेस, मेरा दिल जो है वो दुखता है। एंड और आ ड्रॉसी नमनेस पेन्स, और एक ऐसा दर्द होता है। ड्रॉसी नमनेस, नमनेस का मीन्स होता है लकवा मार जाना, फॉलिस मार जाना, ठीक है, पैरालाइज जिसको हम बोलते हैं। And a drowsy numbness pains, और एक ऐसा दर्द होता है जैसे मेरे शरीर को लकवा मार गया हो। माई सेंसेस, मेरी जो इंद्रियां हैं, as a though of hemlock I had drunk, मेरी इंद्रियों को ऐसा लग रहा है जैसे मैंने हेमलॉक पी लिया हो। हेमलॉक एक जहर होता है, ठीक है। तो उसकी इंद्रियों को ऐसा लग रहा है पोएट की कि जैसे उसकी इंद्रियों को ऐसा लग रहा है कि जैसे उसने हेमलॉक नाम का एक जहर जो होता है वो पी लिया हो। और emptied some dull opiate to the drains, या फिर कोई बेकार सी पेन किलर खाली हो। वन मिनट पास्ट, एक मिनट पहले, and Lethe waters had sunk, एक मिनट पहले ऐसा लग रहा था जैसे उसने लीथ रिवर का पानी पी लिया हो, ठीक है। लीथ एक रिवर है वहां पे, उस रिवर का पानी पी लिया हो।
रेफरेंस पढ़ते हैं। These lines have been taken from the poem Ode to a Nightingale. ये जो लाइनें हैं वो ली गई हैं कहाँ से? पोएम, पोएम का नाम क्या है? Ode to a Nightingale, ठीक है। Composed by the romantic poet John Keats, जिसको कंपोज किया है किसने? रोमांटिक पोएट हैं जॉन कीट्स। कंटेक्स्ट पढ़ते हैं। As the poet hears the song of nightingale, nightingale क्या होती है? बुलबुल। एज द पोएट, जैसे ही पोएट हियर्स सुनता है, द सॉन्ग ऑफ नाइटिंगेल, बुलबुल का गाना जो है, बुलबुल की आवाज, ही इज फिल्ड, वह भर जाता है, विद द जॉय, आनंद से, एंड फॉर अ मोमेंट, और थोड़े समय के लिए, फाइंड्स हिमसेल्फ, अपने आप को पाता है, in the state of ecstasy, in the state of ecstasy, यानी अपने आप को पाता है परमानंद की अवस्था में, परम आनंद की अवस्था में अपने आप को पाता है। इट इज द इफेक्ट, यह प्रभाव है, of nightingale song, nightingales song, यह प्रभाव है बुलबुल के गाने का, बुलबुल की आवाज का। दैट, जो, he considers the world as immortal as it has given relief and pleasure to the human beings. जो वह बतला, जो वह बताता है, पोएट बताता है, कंसीडर्स बतलाता है, द बर्ड पक्षी को, एज इमोर्टल पवित्र, as it has given of given relief, जो हमें देती है, क्या देती है? रिलीफ देती है, एंड प्लेजर आनंद देती है, टू द ह्यूमन बीइंग्स मनुष्यों को। Explanation, in the opening lines of the poem, शुरुआती लाइनों में पोएम्स की, the poet is fascinated by the song of nightingale that he hears. The poet is fascinated, fascinated means मोहित हो जाता है, by the song of nightingale, बुलबुल के गाने के द्वारा पोएट जो है कैसा हो जाता है? मोहित हो जाता है। दैट ही हियर्स, जो वह सुनता है, in a grove near the cottage of his friend Brown, जो वह सुनता है कहाँ? कुंज में, कुंज मतलब गूंजते हुए सुर में सुनता है, कहां पर? कुटिया में। किसकी? ऑफ his friend brown, अपने फ्रेंड ब्राउन की कुटिया के पास में। On hearing the word song, पक्षी का जो गान है वो सुनकर, गाना सुनकर, कीट्स हार्ट एक्सपीरियंसेस, कीट्स का जो हृदय है वो एक्सपीरियंस करता है, अनुभव करता है आ सेंसेशन ऑफ पेन, सनसनी, किसकी? दर्द की। दर्द की क्या महसूस करता है? एक सनसनी यूज करता है। But this is the pain caused by the excess of joy. यह जो पेन हुआ है, यह जो दर्द उसको हुआ है, यह किस कारण हुआ है? यह हुआ है एक्सेस ऑफ जॉय, यानी कि आनंद की अधिकता के कारण। The melody of the nightingale song, जो मेलोडी है, जो गान है, जो ध्वनि है, सुर है, ऑफ the Nightingale song, बुलबुल के गाने की, बुलबुल की आवाज की, is so sweet, बहुत ही मधुर है, मीठी है। That is has, that it has intoxicated the very senses of the poet. और इसकी जो ध्वनि है, मीठी ध्वनि है, वो पोएट को, पोएट की जो इंद्रियां हैं उनको कैसा कर देती है? नशा, जैसे नशा हो गया हो उसको वैसा कर देती है। His senses are drenched in a sort of numbness with the result. His senses, उसकी इंद्रियां जो हैं, आर ड्रेंच्ड यानी कि भीग गई हैं, in a sort of numbness, in a sort of numbness, some numbness की कमी के कारण, विद the result, और इसके साथ ही परिणाम यह है, यह हुआ कि that he is in a state of almost complete insensibility, कि वह एक ऐसी पूर्ण रूप अवस्था में पहुंच चुका है इनसेंसिबिलिटी की। किसकी? इनसेंसिबिलिटी की, जहां पर उसको कुछ भी महसूस नहीं हो रहा। ही फील्स एज, उसको ऐसा महसूस होता है कि if he had drunk to his full some preparation of opium और जूस ऑफ हेमलॉक, कि उसने पी लिया हो to his full sum of preparation, पूरी तैयारी के साथ, ऑफ ओपियम और जूस, रस किसका? हेमलॉक, यानी कि हेमलॉक एक तरह का एक जहर होता है, उसको ऐसा लग रहा है कि उसने वो पी लिया हो। His Senses have become lethargic and inactive, उसकी जो इंद्रियां हैं वो कैसी हो गई हैं, सुस्त हो गई हैं। लिथर्गिक मीन्स सुस्त हो गई हैं, एंड इनएक्टिव बिना कार्यरत हैं। To the extent that he has forgotten everything, जो यह दिखलाता है, जो यह बतलाता है कि वो हर चीज को भूल चुका है, उस पर एक तरह का सुरूर चढ़ गया है, उसको नशा हो गया है। He seems to have drunk, वह ऐसा दिखता है कि to have drunk the water of Lethe, उसने लीथ रिवर, लीथ नदी का पानी पी लिया हो। The river of forgetfulness, Lethe river का पानी कैसा होता है जिसको पीकर इंसान अपनी स्मृति जो है, अपनी मेमोरी जो है वो भूल जाता है। इन द क्लासिकल अंडरवर्ल्ड, इस सामूहिक मानवों की दुनिया में, the music of the nightingales song, जो म्यूजिक है, जो संगीत है नाइटिंगेल सॉन्ग, नाइटिंगेल्स के गाने का, exercises the hypnotic influence of a drug as a result of which the poet loses consciousness of his surroundings. यानी कि the song, the music of nightingale song exercises, nightingales यानी कि बुलबुल के संगीत को सुनकर, उसकी आवाज को सुनकर उसको ऐसा लगता है कि जैसे कोई ड्रग लेने के बाद उसमें घुल जाता है, उसको वश में कर लेता है, ऐसे ही उस नाइटिंगेल्स के म्यूजिक ने उस पोएट को क्या कर लिया है, अपने वश में कर लिया है, जिसके कारण वो अपने आसपास के वातावरण में जो भी चीजें हो रही हैं उसको क्या हो गया है, भूल गया है। After hearing the nightingale song, nightingales यानी कि बुलबुल की आवाज सुनने के बाद द पोएट फॉरगेट्स, भूल जाता है अबाउट द पेन, दर्द के बारे में, ऑफ वर्ल्डली लाइफ, यानी कि उसके जो जीवन में जो भी दुख दर्द है उसको भूल जाता है। ठीक है, तो ये हमने पहला स्टेंजा कर लिया इस चैप्टर का। नेक्स्ट क्लास में हम आपके लिए नेक्स्ट स्टेंजा लेकर आएंगे। तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने मित्रों के पास जो जो जिनके पास ये सब्जेक्ट है उनको ज़रूर पहुंचाएं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.